दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आज की इस क्लास में। आज हम कला और संस्कृति, राजस्थान की कला और संस्कृति के संबंध में ये हमारी तीसरी क्लास है जहां पर हम पढ़ रहे हैं राजस्थान के विभिन्न दुर्गों के बारे में। तो आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं जूनागढ़ दुर्ग को, जो कि एक बीकानेर में स्थित है। जूनागढ़ दोस्तों कहाँ है? जूनागढ़ दुर्ग जो है ये बीकानेर में स्थित है। इसको धानव दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है। राव बीकाजी ने इसका निर्माण कराया था, लेकिन इसी नींव पर नया रूप जो है वो राय सिंह ने दिया था चौदह सौ पिचासी ईस्वी में। इस दुर्ग पर कोई आज तक आक्रमण नहीं हुआ, और क्यों नहीं हुआ? क्योंकि बीकानेर शासकों की जो थी मुगलों से मित्रता थी, इस वजह से। हाँ, नागौर के शासक बखत सिंह ने जरूर इस पर जीतने का दो बार प्रयास किया था, लेकिन वो सफल नहीं रहे, उनका प्रयास असफल रहा। इस दुर्ग के प्रवेश द्वार पर राय सिंह की प्रस्तुति भी लगी हुई है और इस दुर्ग में जयमल फत्ता की हाथियों पर सवार मूर्तियां भी हैं। इस दुर्ग में 33 करोड़ देवी देवताओं वाला मंदिर है। ये बात इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको याद रखनी है। ऐसा कौन सा दुर्ग है जहाँ पर 33 करोड़ देवी देवताओं वाला मंदिर स्थित है? तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। इस दुर्ग में हेरंब गणपति जी का भी मंदिर है और दोस्तों चूहे पर नहीं, यहाँ पर सिंह पर सवार गणेश गणेश जी का मंदिर है। यहाँ पर जो गणेश जी हैं उनकी जो मूर्ति है वो सिंह पर सवार है। यहाँ पर चूहे पर नहीं है गणेश जी, सिंह पर सवार। तो यहाँ से भी दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कि हेरंब गणपति जी का मंदिर कहाँ है, तो ये बीकानेर के जूनागढ़ दुर्ग में है। और यहाँ पर जो गणेश जी हैं वो सिंह पर सवार हैं, चूहे पर सवार नहीं हैं। चलिए नेक्स्ट इस दुर्ग के बारे में और जानकारी देखें तो जूनागढ़ दुर्ग में जो है वो फूल महल है, एक चंद्र महल है, रतन निवास है, अनूप महल है। अनूप महल में बीकानेर के राजाओं का राज्याभिषेक होता था और इस दुर्ग में गंगा निवास महल भी है जिसका निर्माण महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था। गंगा सिंह ने अपने पिता लाल सिंह की स्मृति में लालगढ़ महल का निर्माण भी कराया था। इस महल में जो है, यहाँ स्थित जो महल है उसमें हिंदू मुस्लिम कला शैलियों का समन्वय हमें देखने को मिलता है। बीकानेर के शासक जो डूंगर सिंह ने डूंगर सिंह थे, उन्होंने इस किले के अंदर एक घंटाघर बनाया था जिसे न्याय का घंटा भी कहते हैं। यहाँ रामसर और रानीसर नाम के दो कुएं भी हैं और जो कि जूनागढ़ दुर्ग के अंदर हैं। इस दुर्ग के संबंध में ये कहा जाता है कि ये ज़मीन का जेवर है। इस दुर्ग को क्या कहा जाता है? ज़मीन का जेवर। तो दोस्तों ये लाइन भी इम्पोर्टेंट है कि कौन से दुर्ग को ज़मीन का जेवर कहा जाता है या राती घाटी का किला भी कहा जाता है। राती घाटी का किला भी जूनागढ़ किला है, ज़मीन का जेवर भी जूनागढ़ किला है और इस दुर्ग की आकृति जो है वो चतुर्भुजाकार है। इस दुर्ग के संबंध में कथन है कि दीवारों के कान होते हैं, परंतु इस किले की दीवारें बोलती हैं। दीवारों के कान होते हैं, बल्कि इस दीवारें की, इस किले की दीवारें बोलती हैं। ये कथन जो है इस जूनागढ़ किले के संबंध में कहा जाता है। वैसे तो दीवारों के कान होते हैं, यानी कि इस इस किले की दीवारें बोलती हैं, इसका मतलब दीवारों के कान होते हैं, वो तो ठीक है, लेकिन इस किले की दीवारें बोलती हैं, इसका मतलब इस किले के मुंह भी है, कान से तो सुनाई देता है और मुंह से बोला जाता है, दीवारें बोलती हैं, तो इस इस किले का मुख भी है। इस दुर्ग में जो है वो कर्ण महल है, जिसका निर्माण महाराजा अनूप सिंह ने करवाया था। इस दुर्ग में लिफ्ट भी लगवाई गई है। सूर सिंह ने इस दुर्ग में सूर सागर झील भी बनवाई थी, जिसका वसुंधरा राजे ने जीर्णोद्धार करवाया था 15 अगस्त 2008 को, और इसमें नौकायन का उद्घाटन किया गया। इस दुर्ग में एक भी साका नहीं हुआ, क्योंकि कभी इस पर आक्रमण नहीं हुआ, तो केसरिया या साका करने की कोई नौबत आज तक इस किले में नहीं आई। और बीकानेर के जो शासक थे वो मुगलों के संपर्क में थे, उनकी मित्रता थी, इस वजह से भी मुगलों ने इस किले पर कभी आक्रमण नहीं किया है। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं आमेर, और आमेर के किले की बात करते हैं। आमेर का किला जो कि आमेर जयपुर में स्थित है, दूल्हे राय ने 1150 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था और राजा भारमल ने प्रारंभ करवाया था, लेकिन दूल्हे राय ने इसको पूरा करवाया था। ये बात आपको याद रखनी है कि आमेर का किला जो आमेर जयपुर में स्थित है, इसका निर्माण प्रारंभ किसने करवाया था? राजा भारमल ने, लेकिन दूल्हे राय ने 1150 में इसे पूर्ण करवाया था। वर्तमान जो स्वरूप है इस किले का वो मानसिंह प्रथम व मिर्जा राजा जय सिंह ने दिया था पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में। आमेर का जो प्राचीन नाम था वो अम्बावती था या अंबिकापुर भी कहते थे इसको, और ये कछवाहा शासकों की राजधानी हुआ करता था। यह दुर्ग जो है हिंदू मुस्लिम शैली के समन्वय से बना है। जैसे कि जूनागढ़ दुर्ग में भी हमने ये पढ़ा था कि वो हिंदू मुस्लिम शैली के समन्वय से बना है, तो आमेर का किला भी जो है हिंदू मुस्लिम शैली के समन्वय से बना है। इस दुर्ग का नाम बहादुर शाह जफर प्रथम ने मोमिनाबाद 1707 में रखा था। इस दुर्ग में जो है दिलाराम का दिलाराम बाग का निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने सोलह ईस्वी में करवाया था। दिलाराम बाग में पूरा संपदा संग्रहालय बना हुआ है हाल में। इस दुर्ग में एक शिला माता का मंदिर भी है। और अगर इस मंदिर के संबंध, इस किले के संबंध में बात की जाए तो इस मंदिर में स्थापित जो शिला माता की मूर्ति है वो राजा मान सिंह पूर्वी बंगाल के शासक केदार से सोलहवीं शताब्दी में लाए थे। और यहाँ जगत शिरोमणि मंदिर भी स्थित है। जगत शिरोमणि मंदिर जो स्थित है उसमें श्री कृष्ण की मूर्ति चित्तौड़गढ़ से लाई गई थी। इस दुर्ग में गणेश पोल का निर्माण भी है जो कि सवाई जयसिंह द्वितीय ने करवाया था। गणेश पोल को फर्ग्यूसन ने विश्व का सर्वश्रेष्ठ जो है बताया है। गणेश पोल को फर्ग्यूसन ने विश्व का सर्वश्रेष्ठ, विश्व का सर्वश्रेष्ठ नमूना बताया है या सर्वश्रेष्ठ कृति बताया है। इस दुर्ग में शीश महल, भूल भुलैया, केसर क्यारी ये सारी चीज़ें हैं और मावठा झील भी यहाँ है। आमेर के किले में मावठा झील भी है। इस दुर्ग में सुहाग मंदिर भी है जिसको सौभाग्य सौभाग्य मंदिर कहा जाता है। आमेर के दुर्ग में कदमी महल भी स्थित है। इसी में आमेर के शासकों का राजतिलक हुआ करता था। कदमी महल जो आमेर दुर्ग में है वहाँ पर आमेर के शासकों का राजतिलक होता था।
और क्या है इसमें, इस दुर्ग में सुख मंदिर है जिसे आराम मंदिर भी कहते हैं। इस दुर्ग में क्या है, सुख मंदिर है जिसे आराम मंदिर भी कहते हैं। जय सिंह प्रथम के द्वारा इस दुर्ग का निर्माण, इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। और अगर इसमें और बात की जाए तो आमेर की भोजनशाला अपने प्राचीन भित्ति शिल्प चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। इसका निर्माण सवाई जय सिंह ने करवाया था। इस भोजशाला में भारत के प्रमुख तीर्थ स्थलों के चित्र हैं। और बिशप हैमर का एक कथन है इस किले के संबंध में कि मैंने क्रेमलिन में जो देखा और परम ब्रह्मा के बारे में जो सुना उससे कहीं बढ़कर ये महल है। यहाँ पर ये जो महल है वो उससे कहीं बढ़कर है। तो ये बिशप हैमर का ये कथन आमेर के किले के संबंध में था। उसके बाद चलिए दोस्तों हम बात करते हैं जयगढ़ का किला जो कि जयपुर में है। जयगढ़ का किला जो है सोलहवीं शताब्दी में इसका निर्माण हुआ था मानसिंह प्रथम के द्वारा। 1726 में इसका पुनरुद्धार करवाया था मिर्जा राजा जयसिंह ने और सवाई जय सिंह के द्वारा। इन दो जनों ने इसका पुनरुद्धार करवाया था, लेकिन इसका निर्माण मानसिंह प्रथम ने करवाया था। ये उपनाम है संकट मोचक दुर्ग या चिल्ह का टीला भी कहते हैं इसको। इस दुर्ग में एशिया की सबसे बड़ी तोप रखी गई है जिसका नाम है जयबाण। जयगढ़ का किला जो है एशिया की सबसे बड़ी तोप है यहाँ, जिसका नाम था जयबाण। इस तोप का निर्माण 1720 में जय सिंह द्वितीय ने करवाया था। इसे मात्र एक बार परीक्षण के लिए चलाया गया था, जिसका गोला जयपुर के निकट चाकसू में जाकर गिरा था। इससे एक गोला दागा गया था और चाकसू के पास ये गोला जाकर गिरा था, जहां गोले राव तालाब बन गया। मारक क्षमता जो है इसकी जो है 22 मील है। जयगढ़ में एक लघु दुर्ग है जिसको विजयगढ़ी भी कहते हैं। एक छोटा किला भी है इसके अंदर जिसको विजयगढ़ी भी कहते हैं। विजयगढ़ी जो है एक शस्त्रागार और कारागार था। शस्त्रागार यहाँ हथियार रखे गए थे, हथियार रखे जाते थे और एक जेल था, एक तरह का कारागार था। विजयगढ़ी में ही सवाई जय सिंह ने अपने छोटे भाई विजय सिंह या चीमा जी को कैद कर रखा था। जय सिंह ने अपने छोटे भाई विजय सिंह, जिसको चीमा जी भी कहते थे, उनको कैद करके विजय सिंह ने यहाँ पर जय सिंह ने विजयगढ़ी में ही रखा था। विजयगढ़ी दुर्ग के पास सात मंजिला प्रकाश स्तंभ है जिसे दिया बुर्ज कहा जाता है। जयगढ़ में जो और तोपें हैं रामबाण के अलावा वो है रणचंडी, भैरवी, कड़क बिजली। इस दुर्ग में सुभट निवास, दीवाने आम व खिलबत निवास, दीवाने खास स्थित है। ये दोनों चीज़ें इस किले के अंदर स्थित हैं। दोस्तों उसके बाद हम बात कर रहे हैं मांडलगढ़ दुर्ग जो कि भीलवाड़ा में स्थित है। मांडलगढ़ दुर्ग कहाँ है? भीलवाड़ा में है। इसे गिरी दुर्ग भी कहा जाता है। कैसा दुर्ग कहा जाता है इसे? गिरी दुर्ग कहा जाता है। चानणा गुज्जर द्वारा इसे बनाया गया था और पुनर्निर्माण महाराणा कुंभा ने इसका करवाया था। मांडलगढ़ दुर्ग जो है एक गिरी दुर्ग है, यानी कि पर्वत पर बना हुआ एक दुर्ग है।
इसे, इसका निर्माण जो था वो चानणा गुर्जर के द्वारा करवाया गया था, लेकिन इसका जो पुनः पुनः निर्माण करवाया गया था वो महाराणा कुंभा ने करवाया था। श्यामल दास द्वारा रचित ग्रंथ वीर विनोद के अनुसार इस दुर्ग का निर्माण अजमेर के चौहानों ने करवाया था। श्यामल दास जो थे उन्होंने एक बुक लिखी थी वीर विनोद। यहाँ पर पुस्तक और उनके लेखक भी हैं, ये भी पूछा जाता है। तो आपसे ये पूछा जाए कि वीर विनोद किसने लिखी थी, तो दोस्तों वीर विनोद श्यामल दास ने लिखी थी। ठीक है, श्यामल दास ने ये जो बुक लिखी थी इसी में इन्होंने कहा था कि ये जो मांडलगढ़ का दुर्ग है इसका निर्माण अजमेर के चौहानों ने करवाया था। इसकी आकृति जो है मंडलाकृति है, यानी कि कटोरे नुमा होने के कारण ही इसे मांडलगढ़ कहा जाता है। श्रृंग ऋषि, श्रृंगी ऋषि शिलालेख के अनुसार ये बात कही गई है। श्रृंग ऋषि शिलालेख है, उसमें कहा गया है कि इस किले की आकृति जो है मंडलाकृति है, कटोरे नुमा है, इस कारण इसे मांडलगढ़ कहा गया है। हल्दी घाटी युद्ध से पहले अकबर के सेनापति राजा मान सिंह ने एक माह तक इसी दुर्ग में अपनी सेना को तैयार किया था। और इस दुर्ग के भवनों में ऋषभदेव जन जैन मंदिर और उंडेश्वर वजलेश्वर नामक दो प्राचीन शिव मंदिर भी हैं। यहाँ सागर और सागरी दो तालाब भी हैं, ये मांडलगढ़ किले के अंदर ही हैं। और अगर हम बात करें इस दुर्ग के संबंध में तो ये बनास, बेड़च और मेलान मेनाल नदियों के त्रिवेणी संगम पर स्थित है। बनास, बेड़च, मेनाल नदियों के त्रिवेणी संगम पर स्थित है। यह दुर्ग जो है बीजासन पहाड़ी पर स्थित है। मांडलगढ़ जो है ये किला बीजासन पहाड़ी पर स्थित है। यहाँ बीजासन माता का मंदिर भी स्थित है। तो ये है दोस्तों मांडलगढ़ किला। अब हम बढ़ते हैं अचलगढ़ दुर्ग की ओर, जो कि सिरोही में है। अचलगढ़ अचलगढ़ दुर्ग क्या है? सबसे पहले तो अपने को ये पता होना चाहिए कि ये सिरोही में है और इसका निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण परमार राजाओं ने करवाया था। चौदह सौ बावन में राणा कुंभा ने इस दुर्ग का भग्नावशेषों पर पुनः दुर्ग का निर्माण करवाया था। उपनाम जो है इस अचलगढ़ दुर्ग का वो भंवराथल है। यह परमारों की राजधानी हुआ करती थी। यहाँ चारण कवि दुरसा आड़ा की पीतल की मूर्ति भी लगी हुई है, जिसे स्वयं उन्होंने ही बनवाया था। चारण कवि कौन थे? दुरसा आड़ा। उनकी एक पीतल की मूर्ति लगी हुई है जिसे स्वयं उन्होंने ही बनवाया था। यहाँ अचलेश्वर महादेव का मंदिर भी है जिसे ब्रह्मखड्ड है, शिवलिंग नहीं है। यहाँ ब्रह्मखड्ड है लेकिन शिवलिंग नहीं है। अचलेश्वर महादेव का मंदिर है। इस मंदिर के पास मंदाकिनी कुंड भी है। तो अचलगढ़ दुर्ग जो कि सिरोही में है, परमार राजाओं ने इसका निर्माण करवाया था। चौदह सौ बावन में राणा कुंभा ने इस दुर्ग के भग्नावशेषों पर पुनः निर्माण करवाया था। उपनाम है भंवराथल। यह परमारों की राजधानी थी। यहाँ चारण कवि दुरसा आड़ा की पीतल की मूर्ति लगी हुई है जिसे स्वयं उन्होंने बनाया था। यहाँ अचलेश्वर महादेव का मंदिर भी है, ब्रह्मखड्ड है, यहाँ पर शिवलिंग नहीं है और इस मंदिर के पास मंदाकिनी कुंड भी है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट, अब इसी दुर्ग के संबंध में थोड़ी जानकारी और देख लो। इस दुर्ग में कपूर सागर जलाशय भी स्थित है और इस दुर्ग में ओखा रानी का महल भी है। यहाँ सावन भादो झील, देवर जेठानी, देवरानी जेठानी के कोठे भी स्थित हैं। सावन भादो महल जो है वो डीग भरतपुर में है। सावन भादो परियोजना जो है वो कोटा में है और गुजरात के सुल्तान महमूद बेगड़ा ने यहाँ पर आक्रमण किया था। सावन भादो नामक दो कढ़ैयाँ करणी माता के मंदिर देशनोक में भी हैं। देखो सावन भादो क्या क्या है, यहाँ पर जो ये दुर्ग जो है ना, यहाँ पर सावन भादो झील है और देवरानी जेठना जेठानी के कोठे स्थित हैं। सावन भादो यहाँ तो झील है लेकिन सावन भादो महल भी है, कहाँ? वो डीग भरतपुर में है। और सावन भादो परियोजना भी है वो कोटा में है। और सावन भादो नाम की दो कढ़ाइयाँ भी हैं जो करणी माता के मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित हैं। यहाँ गुजरात के सुल्तान महमूद देव बेगड़ा ने यहाँ पर आक्रमण भी किया था। चलिए दोस्तों हम पहुँचते हैं तारागढ़ दुर्ग में। तारागढ़ दुर्ग जो कि अजमेर में स्थित है, ये एक गिरी दुर्ग है, मतलब पर्वत पर बना हुआ है। पूर्व का जिब्राल्टर, जिब्राल्टर कहा जाता है इसको। और निर्माण जो था इसका 1113 में चौहान शासक अजय राज ने करवाया था। इस दुर्ग को गढ़ बीठली दुर्ग भी कहते हैं। मेवाड़ के पृथ्वीराज ने राणा श्यामल के पुत्र तथा राणा सांगा के भाई जो पृथ्वीराज थे उनकी बात कर रहे हैं, इस दुर्ग के कुछ भागों का निर्माण करके अपनी पत्नी तारा के नाम पर इस दुर्ग का नाम तारागढ़ रखा था। और शाहजहां के शासनकाल में दुर्गादास, दुर्गाध्यक्ष बीठल दास ने इस दुर्ग का जीर्णोद्धार भी करवाया था, इसीलिए इसलिए बीठली दुर्ग भी कहते हैं। शाहजहां का जो शासनकाल था उसमें दुर्गाध्यक्ष बीठल दास ने इस दुर्ग का पुनर्निर्माण करवाया था, जीर्णोद्धार करवाया था, इसलिए इसे बीठली दुर्ग भी कहते हैं। ठीक है, गढ़ बीठली भी कहते हैं। जोधपुर के मालदेव ने इस दुर्ग में जलापूर्ति के लिए रहट अरहट की व्यवस्था भी करवाई थी। बिशप हेपर ने इस दुर्ग को पूर्व का जिब्राल्टर कहा, जिब्राल्टर कहा है। और यहाँ मीरान साहब की दरगाह भी है। किन की दरगाह है? मीरान साहब की दरगाह भी है। और अगर हम इस दुर्ग के बारे में बात करें तो यह दरगाह तारागढ़ के प्रथम गवर्नर मीर सैयद हुसैन किंग्सबर्ग की है, जिन्होंने इस दुर्ग की रक्षा के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी थी। यहीं पर इनके घोड़े की मज़ार भी है। संपूर्ण भारत में एकमात्र घोड़े की मज़ार जो है वो यहीं है। यहाँ चश्मा ए नूर जलाशय भी है। और अगर हम आगे बात करें इस दुर्ग के बारे में तो धर्मत के युद्ध में, जो धर्मत का युद्ध हुआ था उसमें औरंगजेब की सेना से पराजित होकर दारा शिकोह इसी दुर्ग में, दारा शिकोह ने इसी दुर्ग में शरण ली थी। इसी दुर्ग में नानाजी का झालरा, रूठी रानी उम्यादी की छतरी और पृथ्वीराज स्मारक भी हैं।
चलते हैं दोस्तों चूरू के किले में। चूरू का किला क्या कहता है? चूरू का किला तो चूरू में है, जो कि धानवन श्रेणी के अंदर आता है, मतलब रेगिस्तान के बीच में आता है। ठाकुर कुशाल सिंह ने इसका सत्रह सौ उनचालीस में निर्माण करवाया था। चांदी के गोले दागने वाला किला भी इसको कहते हैं। चांदी के गोले दागने वाला किला भी ये है। अगस्त 1814 में सूरत सिंह व शिव सिंह के मध्य यहाँ पर युद्ध हुआ था और युद्ध में गोला बारूद खत्म होने पर शिव सिंह ने चांदी के गोले भी दागे थे। 1814 में सूरत सिंह और शिव सिंह के मध्य युद्ध हुआ था। युद्ध में गोला बारूद खत्म होने पर शिव सिंह ने चांदी के गोले भी दागे थे। तो ये चूरू था दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं भैंसरोडगढ़ दुर्ग चित्तौड़गढ़ की, और उसके बाद तारागढ़ एक बूंदी में भी है, उसकी भी बात करेंगे। भैंसरोडगढ़ दुर्ग चित्तौड़गढ़ वाला जो दुर्ग है ये एक जल दुर्ग है। भैंसा शाह व रोड़ाचारण ने पर्वतीय लुटेरों से रक्षा रक्षा के लिए इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। ये राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है जिसका निर्माण राजा ने नहीं, एक व्यापारी ने करवाया था। भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो चित्तौड़गढ़ में है, जल दुर्ग है। सभी दुर्गों का निर्माण कोई ना कोई राजा ने करवाया है, लेकिन ये राजस्थान का एक ऐसा मात्र दुर्ग है, एकमात्र दुर्ग है जिसका निर्माण राजा ने नहीं, व्यापारी ने कराया था। भैंसा शाह और रोड़ाचारण इन्होंने। यह दुर्ग जो है चंबल व बामनी नदियों के संगम पर स्थित है और राजस्थान का इसे वेलोर भी कहा जाता है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग को राजस्थान का वेलोर भी कहा जाता है। उसके बाद हम बात करें बूंदी के दुर्ग की। बूंदी का दुर्ग जो है वो भी तारागढ़ है। तारागढ़ दुर्ग अजमेर में भी है, तारागढ़ दुर्ग बूंदी में भी है। लेकिन इसका निर्माण किसने, उसका तो अजय राज ने करवाया था। यहाँ राव देवा के वंशज राव बर सिंह ने तेरह सौ चौवन ईस्वी में इसका निर्माण कराया था। इसे राव देवा को देवी सिंह हाड़ा भी कहा जाता है। पर्वत की ऊंची चोटी पर स्थित होने के कारण यह पृथ्वी से देखने पर तारे के समान दिखाई देता है, इसलिए इसे तारागढ़ दुर्ग कहा जाता है। बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है। उसके बाद दोस्तों रुडयार्ड किपलिंग ने इसके बारे में कहा है कि ये दुर्ग मानव नहीं बल्कि भूत प्रेतों ने बनाया है। तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी में है, इसके संबंध में रुडयार्ड किपलिंग कहते हैं कि इस दुर्ग का निर्माण जो है वो किसने कर, किया है, भूत प्रेतों ने किया है। तारागढ़ का दुर्ग बूंदी वाला, ये इसका निर्माण इंसानों ने नहीं बल्कि भूत प्रेतों ने कहा है, ऐसा रुडयार्ड किपलिंग का मानना है। जेम्स टोड क्या कहते हैं कि राजस्थान के राजपुताने के समस्त रजवाड़ों में सर्वश्रेष्ठ दुर्ग यही है। यह दुर्ग अपने भित्ति चित्रों के लिए भी प्रसिद्ध है। यहाँ गर्भगुंजन तोप भी रखी हुई है। हाड़ा शासक राव देवा, जिनको देवी सिंह या देव सिंह हाड़ा ने हाड़ा भी कहा जाता है, ने बुंदू घाटी के अधिपति जेता मीणा को परास्त कर पराजित कर बूंदी में अपनी राजधानी स्थापित की थी। बूंदी के सुरजन हाड़ा ने रणथंभौर दुर्ग, दुर्ग में अकबर को सौंप कर उसकी अधीनता भी स्वीकार की थी। सुरजन हाड़ा हाड़ा ने अकबर के दरबार में शाही मनसबदार का पद धारण किया था।
ठीक है, उसके बाद आगे की हम बात करें, यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि मेवाड़ के राणा लाखा बहुत प्रयासों के बाद भी बूंदी के दुर्ग को नहीं जीत सके थे। तब उन्होंने मिट्टी का नकली बूंदी दुर्ग बनाकर उसे ध्वस्त किया था। अपनी टीस मिटाने के लिए उन्होंने ऐसा किया था कि मेवाड़ के राणा लाखा बहुत प्रयास किए उन्होंने बूंदी के दुर्ग को जीतने के, लेकिन नहीं जीता। तो फिर उन्होंने वैसा ही मिट्टी का एक नकली बूंदी दुर्ग बनाया था और उसे ध्वस्त किया था। इस दुर्ग में महाराव उमेद सिंह के शासनकाल में निर्मित चित्रशाला रंगविलास चित्रशैली का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इस दुर्ग में जीव रखा महल व दूध महल भी हैं। ठीक है, इस दुर्ग में चौरासी खंभों की छतरी भी है। फूल सागर और जेता सागर बूंदी दुर्ग के प्रमुख बेजल पेयजल स्रोत हैं। बूंदी दुर्ग को महलों का परिसर भी कहते हैं क्योंकि इस दुर्ग में छोटे बड़े अनेक महल स्थित हैं। तो दोस्तों ये बूंदी का दुर्ग था। उसके बाद हम चलते हैं आगे लोहागढ़ भरतपुर में। लोहागढ़ भरतपुर ये पारिख या स्थल दुर्ग कहलाता है। महाराजा सूरजमल ने इस दुर्ग का निर्माण करवाया था सत्रह सौ तैंतीस चौंतीस ईस्वी में। इस दुर्ग के निर्माण से पहले यहाँ खेमकरण जाट की एक कुटिया हुआ करती थी। महाराजा सूरजमल को जाटों का प्लूटो भी कहा जाता है और जाटों का अफलातून भी कहा जाता है। इस दुर्ग के कुछ और भी नाम हैं। अभेद दुर्ग भी कहा जाता है इसको, पूर्वी सीमांत का प्रहरी किला भी कहा जाता है, मिट्टी का किला भी कहा जाता है और इसे अजयगढ़ भी कहा जाता है। इस दुर्ग के चारों ओर सुजान गंगा नहर बहती है। चलिए आगे और अगर इस दुर्ग के बारे में बात करें तो सुजान गंगा में सुजान गंगा में मोती झील द्वारा पानी लाया जाता है तथा मोती झील रूपारेल व बाण गंगा नदियों पर बांध बनाकर बनाई गई है। महाराजा जवाहर सिंह ने दिल्ली विजय के उपलक्ष्य में यहाँ सत्रह ईस्वी में जवाहर बुर्ज का निर्माण भी कराया था। यहाँ फतेह बुर्ज भी है। दो दरवाजे हैं, उत्तरी द्वार जो है अष्टधातु दरवाज़ा कहलाता है और दक्षिणी द्वार लोहिया दरवाज़ा कहलाता है। अष्टधातु दरवाज़ा जो है महाराजा जवाहर सिंह मुगलों के शाही खजाने से लूट कर लाए थे। ये दरवाज़ा वे दिल्ली के लाल किले से सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में उतार कर लाए थे और 1805 ईस्वी में लॉर्ड लेक ने महाराजा रणजीत सिंह के समय भरतपुर पर आक्रमण किया था। इस दुर्ग में दीवाने खास नामक इमारत है जिसे कचहरी किला भी कहा जाता है, जिसे कचहरी दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। इस दुर्ग में एक महल भी है जिसे नूर महल कहा जाता है। इस दुर्ग में बिहारी मंदिर व राजेश्वरी माता भरतपुर वंश की कुल देवी कहा जाता है, जिनको उनका मंदिर भी है। राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है जिस पर लॉर्ड लेक ने पांच बार आक्रमण किया किंतु उसे जीत नहीं सका। ठीक है, ये भी ये ऐसा किला था जिसको जीता नहीं गया था।
तो दोस्तों ये यहाँ पर हमने जो किले पढ़े हैं आज, आज हमने दस किले पढ़े हैं या दुर्ग पढ़े हैं। अगली क्लास में फिर कुछ और दुर्ग पढ़ेंगे। ये दुर्ग वाली क्लास कंप्लीट होगी तो फिर हम किसी और टॉपिक पर पहुंचेंगे। तो एंजॉय कीजिए वीडियो को और अपने सपनों को साकार कीजिए।